Hello guys, welcome to science classes. जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था कि डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है, डाइजेशन की कैसी स्टेजेस होती हैं, क्या क्या स्टेजेस होती हैं, उसके बारे में हमने पढ़ा था, है ना। फिर उसके बाद हमने टू पार्ट्स में उसको डिवाइड किया था, पहला alimentary canal, दूसरा एसेसरी ऑर्गन। तो आज यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे alimentary canal के बारे में। alimentary canal यानी कि आहार नाल। आहार नाल जो होती है वो कैसी होती है? मनुष्य में जो आहार नाल होती है वो कैसी होती है? एक लंबी कुंडलित नलिका होती है, कॉइल्ड ट्यूब हो, ट्यूब होती है जो कि सेवन टू टेन मीटर लंबी होती है। लगभग कितनी लंबी होती है? सेवन टू टेन मीटर लंबी होती है। इसकी स्टार्टिंग जो होती है वो कहाँ से होती है? हमारे Mouth से होती है। और एंड जो होता है वो कहाँ पे होता है? हमारे एनस में जाके जो है एंड होता है। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे, ये जो आहार नाल होती है इसमें बहुत सारी संरचनाएं होती है। जैसा कि मैंने बताया था, Mouth होता है, बकल कैविटी होती है, फेरिंग्स होता है, टंग होती है, स्टमक होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, लार्ज इंटेस्टाइन होती है और अंत में एनस होता है। तो सबसे फर्स्ट हम पढ़ेंगे आज Mouth के बारे में कि Mouth क्या होता है, मुख क्या होता है। तो हमारे आहार नाल की सबसे पहली ओपनिंग, सबसे फर्स्ट जो ओपनिंग होती है वो क्या होती है? Mouth. सबसे फर्स्ट ओपनिंग क्या होती है? Mouth होती है, है ना। जो कि हमारी जो ऊपरी और निचली लिप्स होती हैं, जो ऊपरी और निचली लिप्स होती हैं उससे क्या होती है? घिरी होती है। कौन? हमारा Mouth जो है उससे घिरा होता है। अब जब भी हम अपने Mouth को क्या करते हैं, ओपन करते हैं या क्लोज करते हैं, तो आप सोच रहे होंगे कि हमारे Mouth को ओपन और क्लोज करने में मेनली किसका रोल होता है। तो हमारे Mouth को मेनली जो है ओपन करने में और क्लोज करने में एक मसल्स, कॉम्प्लेक्स मसल्स जो है मेनली भूमिका निभाती है, मेनली अपना रोल अदा करती है, जिसे हम कहते हैं ऑर्बिकुलरिस ऑरिस। इस मसल्स का नाम क्या है? ऑर्बिकुलरिस ऑरिस। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि बकल कैविटी क्या होती है, फेरिंग्स क्या होता है, टंग क्या होती है, Mouth के अंतर्गत और कौन-कौन सी संरचनाएं आती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही गाइस। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें, लाइक ज़रूर करें। Thank you so much.